कि आप सभी श्रोता वंद्वों कूप बौरम बारपणाम नमश्कार मित्रों बहुत मेनत और कोशिश करने के बाद में आज जानकारी लेके आया हूं और यह जानकारी ऐसा है कि आपका मन तो खुशी हो जाएगा खुश्य गदगद हो जाएगा और मेरा भीवन प्रसंदता स में पुस्तक के लिए मैंने सबकुश तलाशा घूड़ा इवन घीता प्रेस में कई बार मैंने सर्चमारा लेकिन दुर्भाग वश्य नहीं मिल पाई पुस्तक को अधूल कि नहीं मिल पाई है और कोशिश किया कि पुस्तक मिल जाये तो फिर अम आप लोगों को उस जानका जानकारी इतनी है मित्रों कि अगर मैं बैठ जाओंगा आप सुनाने चुरू हो जाएगा आप लोगों को पता चल जाएगा उसके बाद में आप उठने का मन नहीं करेंगे आप इसको पूरा बेखी बिना आते हैं जानकारी होगी हमारी भीष्म महराज जी के ओपर मुनी थे रिशी थे महापुरुष थे सब कुछ थे सब उसरव गुन संपन्नि थे और हम जानते हैं कि प्रतिग्या के बारे में तो विष्म इख्यात है अब मित्रो चुकी हम शुरुबात कर रहे हैं इस भीष्म प्रतिग्या रूपी कथा को तो हमें चाहते हैं कि भीष्म से समंदित जितनी भी कथाएं हैं सारे को बताया जाएं सारी जानकार्या कोई भी संप्स्चाय न रहे क llei प्रतिग्या के शुरु करते हैं उस पिल जब पुरानी कथाओं में जाते हैं तो उसमें लिखा हूँ है कि दक्ष्महाराजा के पुत्री थी एक पुत्री थी बसू उसकी शादी हुई थी धर्मजी से जब बसू के संतान जोत्पन हुए आठ संतान हुए और उनका नाम जो भी था उसमें आठ बसू हुई है अब आठ बसू हो गए उनमें सबसे छोटे थे जो अब सब लोग भगवान की सुरक्षा में रहते विश खहर गाओं में ऐसा होता है लेकिन कोई बात नहीं है मज़ा तो इसी में आता है ठीक है आनन्द तो भी आता है जब आप कभी कष्ट दे कर कुछ करें कुछ तपा कर कुछ करें इस कथा को सुनने के लिए लोग क्या-क्या मेहनत करते हैं कितनी दूर चले जाते हैं आपको बिविश्श को प्रतिग्या RIVE कता को सुनाने के लिए कि इतनी जानकारिया लेकर आयों कितना मेर्नत करने के बाद मैं पुस्तक सक यह मिला कहांना मैं क्या से मिला यह सब बान कि बात है तो उन्ही 10 संतान प्रवाइब देव की जो पत्नी थी उन्होंने कहा कि ऐसा है कि मुनिवशिष्ट के आश्रम में गाय बहुत बढ़ियां बढ़ियां आएं तो यह गाय ले आओ गाय भाई मुनिवशिष्ट कैसे देंगे तो वह चुरा लाओ तो आठो बस हुए चुराने तो अब चुराने गए तो मुनिवशिष्ट सो पंडित जानी इतनी बड़े विद्वान प्रगांड भविश्ट के जाननी ग्यात ग्याता उन्होंने श्राप दे दिया आठों लोग को श्राप दिया और श्राप ये दिया कि आप जाकर मनुश्योंई में जन्म लेंगी जब यह लोग सुने परिशान हो गए कि मनुश्यों निवे जाके जन्म लेना पड़ेगा अब वशिष्ट के चरणों में लोट पूट गए हैं जब वशिष्ट महराज जी के चरणों में लोट गए तो उन्होंने कहा कि ठीक है आप लोग अब चुकी कह दिया है जाना है तो जाना पड़ेगा आपको लेकिन अल्पकालीन के लिए जाओंगे और कुछ समया पहसासा आ जाओंगेता सबसे चोटे दो जिसने मुराही किया था चुराई गाये तो मुराही मुराही किया इसकी से अपनी पतनी के कहने पर किये उन्होंने कहा कि आप मानोतन में जाएंगे मनुश्यकाल में रहेंगे लेकिन आपको दीर्ग कालीन के लिए तक रहना पड़ेगा और अपने पत्नी के कहने पर आप ऐसा काम किया है तो मैं आपको यह श्राप देता हूं आशिरवात देता हूं आप जो भी लेना जैसे लेना है कि आप बिन लोग उने कथा भी सुना हूआ है उस कथा में जो है हमने पंडित चंग शेकर जी हैं उनकी एक कुस्तक है उन्हों कुस्तक में बहुत अच्छा वलोग में पूरा आपको सुनाओंगा पहुत ही मार्मिक ढंक से उन्होंने वर्ड़न किया है यहां पर हम जो आठ कह रहे थे उस आठ के पीछे उन्होंने एक बार भीश्म जी ने प्रकृष्ण से पत्तिया हो रही थी है बताएंगे उसमें पूरे जानकारी आगी लेकिन तब उन्होंने एक शब्द का वड़न किया था उन्होंने का कि आप सुनिये कि जिस तरह मेरे साथ साथ बड़े भाईन को सु अब इनका नाम भीश्म क्यों पड़ा भीश्म इसलिए पड़ा क्योंकि पित्रभाक्ते थे इनकी माता इनको लेकर चली गई थी साथ भाईयों को बोने के बाद में आठवा जब इस अन्तान उत्पन हुआ था तब महराजा चांतन ने रोक दिया था कि आप इनको रहे दीजिए गंगा माता जी ने कहा कि ठीक है मैं इनको अपने साथ में समय के लिए अपने साथ में रखूंगी शिक्षा दोंगी उसके बाद में लाकिया आपको आपस कर दोंगी ठीक वैसे हुआ मित्रों गंगा माता जी इनको लेकर चली गई भीष्म महराज को भीष्म जी को लेकर गई उस समय भीष्म भीष्म नहीं थे देवब्रत थे सारी करने के आई कि देवब्रत जी को डेवब्रत जी आये का हुटा राजा जी यहां इक बार एक दिन आखेट पर द आखेट पर जाने पर कहीं बात जब किये पीता जी ने कहा कि ऐसा है कि मैं शादी एकी सर्थ पर कर सकता हूं कि जब मेरे पुत्रे का जो संतान होगा वही हस्तेना प्रुका राजा बनेगा कि यह संभव था क्यों कि बड़े पुत्र भीषम जी महराज थे अब वहां से शांतन महराज चले तो आए लेकिन बहुत परिशान रहने लगें भाई जो अपना शुपचिनतक होता है शुपचिनतक कोई भी हो पुत्र पत्नी हो नारी हो घर की परिवारी हो बाहर की दुवा जाली हो कोई वीवज अगर अपना शुप्चिन तक है तो बड़ा देता है वो आपके सुक दुख में हमेशा शात रहेगा कि आप क्या हुआ आप नाराज रहेंगे तब भी पता चल जाएगा जब धिश्मिजी को पता चला जिए ने कहा क्या रिजन हो सकता है रिजन तो उस अब चुकि सार्थी के साथ में साथ ही होते हैं साथ ही रहे थे सार्थी ने बताया कि यह इसी घटना होई है फिर उन्होंने जाकर के वो उसके पास गए उनकी पिताजी के पास गए उनकी पिताजी ने फिर यह प्रस्ताव रखा इन्हेंने कहा कि ठीक है मैं आज से प्रण हुआ हैं से आपको लोग भीष्म कहेंगे मतलब होता क्या एяти इनके प्रतिग्या क्या होती थी बहुत कठोर होती थी इनके प्रतिग्या कठोर थी तो इनका नामन उने क्या दिया भीश्म भीश्म प्रतिग्या अब हम यहां से आगे की कथा शुरुवात करेंगे भगवान इसमें क्या है कि भगवान कृष्ण से युद्ध करना होता है भीश्म को और भगवान कृष्ण के शामने भगवान कृष्ण की ही सवगन दखाते हैं और भगवान कृष्ण को किस तरह ललकारते हैं इस का वरणान हमागे करेंगे अब चुकि वीडियो बहुत बड़ा हो जा का जो वाक्युद्ध होता है या फिर जो भी प्रण लेते हैं भीश्म कि किस तरह मैं आपसे शस्त्र उठवा हूँगा अगर सस्त्र नहीं उठवा सका तो क्या करूँगा कैसे करूँगा इसका हम लोग उलेखी बहुत किदावे में पढ़ते हैं यहां तक कि हमने सूर्दास जी महराज हैं उन्होंने भी सूर्दास में इसका वड़न किया हुआ है कि आज जव हर हीना सस्त्र गहाँ आज जव हर हीना सस्त्र गहाँ तव लाजव गंगा जननी को शांतन सुतन कहाँ कहते हैं कि अगर आज मैं भगवान फिल्त गहां चर्फ को श्यास्त्र नहीं उठ्वा दिया तब अला ज़ो तो लाज माठा गंगा पर और शांतन अका में पुट्र नहीं कहाँँग 10 लेते हैं और इसी पृतिआ को किस तरह पूरा करते किया कैसे होता है आगे हम आपको जो है का सुनाएंगे प्रयास हो गांप कि अगर सुने भी बड़ा आनन्द आए अब ना तो हम जन्मजात भईया कथा वाचक हैं ना तो हम कहीं कुछ अपने आप में मिला लीजिएगा क्योंकि हमारा एक प्रयास है कि हम अच्छा से अच्छा करें और आपको बीच में अच्छा प्रस्तुति दें किसी कारण वाश कुछ समस्य हैं हो सकती हैं वो समस्य हो होगा दूर किया जाएका आप इस तना सुनिए इसको बात बताएएत कैसा लगा वाफि हम आपको कल मिले है अगर आपको अच्छा लगे तो हम आगे का कारेकरम जारी रखेंगे अन्य था इस कारेक्रम को इवे विराम दे देंगे जिस तरह की भीश्म की प्रतग्या उसे अधुरी नहीं होनी चाहिए इसको पूरी होनी चाहिए लेकिन इसको पूरी करेंगे आप लोगों का अगर साथ मिला तो आप सभी शोता बंदों को नमस्कार प्राम जजय श्री सित हली क्या बल्वान